हेलो मेरे नियोजित नियमित बीपीएससी चयनित शिक्षक साथी, शिक्षा जगत से जुड़े तमाम प्रकार के अधिकारी और युवाओं का अभिनंदन। टुडे न्यूज में आप सभी का स्वागत है। नियोजित शिक्षक सक्षमता टू जीरो और प्रधान प्रधानाध्यापक की डेट एक साथ आई और साथ ही साथ सक्षमता वन जीरो में एक लाख सतासी हजार शिक्षकों की पदस्थापन अगले माह में यानी जुलाई माह में होने जा रहा है, जो कि आपके पास खबरें प्राप्त हो रही है। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि सक्षमता टू जीरो जो हो जाएगा उसके बाद ही सक्षमता वन जीरो के साथ इनका भी पदस्थापन किया जाएगा। ऐसा माना जा रहा है कि सक्षमता टू जीरो की परीक्षा संपन्न होने के बाद जो है रिजल्ट एक सप्ताह के अंदर हो जाएंगे और सक्षमता वन और सक्षमता टू जीरो के सभी शिक्षकों की काउंसलिंग एक साथ की जाएगी और पदस्थापन भी एक साथ किया जाएगा। लेकिन समस्या जो उठी है उस समस्या पर हम लोग को बात करना है। जैसे आप जानते हैं कि सक्षमता परीक्षा टू जीरो छब्बीस जून, सत्ताईस जून और अट्ठाईस जून को है। वहीं बात करें प्रधान की परीक्षा उनतीस जून को है और प्रधानाध्यापक की परीक्षा अट्ठाईस जून को है। तो ऐसे में शिक्षकों की समस्या खड़ी हुई है, जो शिक्षा विभाग ने अपनी मेडुल और शेड्यूल जारी किया कि कौन सी परीक्षा कब होगी, उनका ख्याल नहीं रखा गया कि नियोजित शिक्षक ही प्रधानाध्यापक परीक्षा में भी बैठेंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि योग्यता धारण करने वाले इसमें प्रधान हो या प्रधानाध्यापक हो, जिनका अनुभव है वही इसमें बैठेंगे। यानी कह सकते हैं कि 2022 के साथ ही जो नियोजित शिक्षक साथी है वो इससे बाहर है। साथ ही साथ हम कह सकते हैं कि 12-14 तक जो शिक्षक साथी है इनसे बाहर है। तो निश्चित तौर से नियोजित शिक्षक साथी ही इसमें बैठने जा रहे हैं प्रधान और प्रधानाध्यापक के लिए, क्योंकि इसमें अनुभव की जरूरत थी। ऐसे में सक्षमता टू जीरो की परीक्षा एक साथ और प्रधानाध्यापक की परीक्षा एक साथ लड़ने की स्थिति में क्या करेंगे हमारे नियोजित शिक्षक? क्या सक्षमता टू जीरो अटेम्प्ट करेंगे या प्रधानाध्यापक? अब उनके विवेक पर है, क्योंकि अब तक शिक्षा विभाग इस पर कोई बड़ा एक्शन नहीं लिया है। हालांकि इस पर संज्ञान दिलवाया गया है हमारे शिक्षक नेताओं के द्वारा और शिक्षा विभाग पर शिक्षकों ने मेल भी किया है। अब देखना ये है कि क्या सक्षमता टू जीरो की परीक्षा और प्रधानाध्यापक की जो एक डेट लड़ा है, मात्र एक डेट यानी 26 जून, 27 जून और 28 जून की परीक्षा है, वहीं प्रधानाध्यापक 28 जून की है, 29 को प्रधान है। सवाल ये है कि सक्षमता टू जीरो की जिसकी परीक्षा 28 जून को पड़ती है तो प्रधानाध्यापक की परीक्षा कैसे देंगे? सवाल ये भी है कि अगर प्रधानाध्यापक के, जैसे कि आप जानते हैं कि 13 जिलों में यह परीक्षा संपन्न होगी, प्रधानाध्यापक और प्रधान वाली, तो सवाल ये है कि क्या यह पटना में अगर सक्षमता टू जीरो, जैसे कि पहले भी दो तीन चार सेंटर से कंट्रोलेड किया गया है, वैसी स्थिति में क्या नेक्स्ट जो सेंटर इनका मिलता है तो क्या वहाँ से जो है ये कैसे टेकअप करेंगे प्रधान की परीक्षा, जी हाँ, ये उनतीस जून का है और प्रधानाध्यापक तो विकट ही स्थिति खड़ा हो गई है। तो सवाल यह है कि 28 जून को सक्षमता टू जीरो भी है और प्रधानाध्यापक ही है। अब शिक्षा विभाग को चाहिए था इस डेट को मैनेज करना, लेकिन मैनेज अब तक नहीं हुआ है। सवाल यह है कि शिक्षा विभाग के अजब गजब करनामे से शिक्षा जगत चकित रहता है और शिक्षक भी चकित रहते हैं। जैसे कि आपने देखा कि सक्षमता वन जीरो में एक लाख सतासी हज़ार शिक्षक पास किए और ऐसा हुआ अनुमान कि वो अप्रैल तक पदस्थापन हो जाएंगे, लेकिन खींचते खींचते अब जो है जुलाई अगस्त की रास्ते पर चल पड़ा है। ऐसा मानना है हमारे नियोजित शिक्षक साथी की, जो संभावना व्यक्त की जा रही है कि हो सकता है यह 2025 में खिंच जाए, जिस परिस्थिति और स्थिति की बात की जा रही है, क्योंकि नेक्स्ट चुनाव भी तो दिखाई दे रहा है। तो कुछ ना कुछ सरकार को करना में तो करने ही होंगे ताकि लोग ये जान पाए कि क्या कुछ चल रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, सहयोग भरी बातें करते हैं, हम देखते हैं। देखिए, सक्षमता टू जीरो की जो परीक्षा दे रहे हैं निश्चित तौर से, और प्रधान की भी परीक्षा दे रहे हैं, तो निश्चित तौर से आप एक बात तय कर लीजिए, सक्षमता परीक्षा टू जीरो आपके लिए हार्ड कॉपी नहीं होने जा रही है, जैसे कि स्थिति क्रिएट किया गया है। आपको बता दें कि आप निश्चित तौर से प्रधान पर लगे रहिए, क्योंकि अनुभव के साथ और ये परीक्षाएं जल्द होगी और जैसे कि उनतीस जून को है, और साथ ही साथ आपको बता दें कि इसके बाद ये परीक्षाएं कब संपन्न होगी ये कहा नहीं जा सकता। लेकिन आपके पास सक्षमता टू जीरो के बाद three zero four zero chances मौजूद रहेंगे, लेकिन प्रधान की जो चांसेज है ये जल्द नहीं मिलने वाले हैं। इसलिए जो नियोजित शिक्षक है वो प्रधान अगर लड़ जाता है तो इन केस, और शिक्षा विभाग के स्वसंज्ञान नहीं लेता है तो, जैसे कि हमने बताया है कि इस पर शिक्षक नेताओं ने भी संज्ञान लिया है, यानी वे शिक्षा विभाग को मेल करके शिक्षा विभाग को यह जानकारी दे करके अवगत कराया है कि उन शिक्षकों का जो नियोजित शिक्षक है प्रधानाध्यापक की परीक्षा और सक्षमता टू जीरो की परीक्षा कैसे देंगे एक साथ, सवाल इस बात का है। अब रहा बात कि सक्षमता टू जीरो के जो शिक्षक है जो परीक्षा देना चाह रहे हैं वो तैयारी में तो लगे हुए हैं और साथ ही साथ उनका एडमिट कार्ड डाउनलोड होंगे और साथ ही साथ प्रधान प्रधानाध्यापक की परीक्षा के भी डाउनलोड होंगे। तो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि अपने विवेक का इस्तेमाल करना है। सक्षमता टू जीरो थ्री जीरो आपके मिलेंगे, लेकिन प्रधान की जो कार्य अनुभव के साथ आपकी परीक्षा है हो सकता है काफ़ी विलम्ब से मिले, लेकिन सक्षमता three zero four four zero आपके जल्द जल्द जो है आयोजित होंगे। यह तब इस बात के लिए कहा जा रहा है कि जब ये परीक्षाएं जो है तेज़ी से आयोजित होना है, जैसे थ्री ज़ीरो फोर ज़ीरो, तो निश्चित तौर से आप प्रधान प्रधानाध्यापक में भाग लें अगर डेट नहीं बढ़ता है तो। अब रहा सक्षमता टू जीरो की, जो हमारे शिक्षक तैयारी में लगे हुए हैं, एक सामान्य प्रक्रिया के अधीन से आप गुजरिएगा। हमारे शिक्षक की जो क्वालिटी है काफ़ी हाई क्वालिटी है, जबकि प्रश्न का स्तर आप लोगों ने जो देखा है वो आप समझ रहे हैं, उसको कहना नहीं है। सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर उन स्तर की बात करें तो उसमें आप बीपीएससी वाला दिमाग नहीं लगाएं, आप अपने एक सामान्य दिमाग लगाएं और स्कोर हाई करें और अपना जिला प्राप्त करें। और जिला प्राप्त करने के बाद जैसे कि माननीय मुख्यमंत्री ने नीतीश कुमार ने घोषणा किए हुए हैं कि स्कूल विद्यालय जो है वो आपके होम ब्लॉक यानी होम ब्लॉक से 20 किलोमीटर के दूरी पर हो और साथ ही साथ जो है वरीयता आपकी बरकरार रहेगी। तो इन सभी तमाम बातें जो अभी शिक्षा विभाग में हलचल बना हुआ है, ये सब लगा हुआ है। तो इन बातों को ख्याल में रखते हुए सक्षमता टू जीरो की जब भी परीक्षा हॉल में बैठिए, एक सामान्य अपने कह सकते हैं विवेक का इस्तेमाल करते हुए प्रश्न का प्रश्नों का हल करें। कोई विशेष अगर करते हैं तो प्रीव्यू खास करके मत करिएगा, ज़्यादा दो चार क्वेश्चन कर लीजिएगा, निश्चित तौर से आप सौ पार करने जा रहे हैं और अपना जिला लेने जा रहे हैं। निश्चित तौर से अगर आपका जिला मिलता है तो एक खुशी वाली बात होगी और फ्रेंड्स आपको मिल भी जाएगा। इसलिए एक सामान्य तौर तरीका के हिसाब से इस परीक्षा में बैठिए और हल करिए और देखते हैं क्या कुछ अपडेट आता है। प्रधानाध्यापक और सक्षमता टू जीरो जो अट्ठाईस जून की परीक्षा लड़ी है, इस पर शिक्षा विभाग क्या संज्ञान लेता है। मेल ईमेल से सब कुछ सूचित किया गया है, हमारे नेता ने भी सूचित किया है, इस पर नज़रें बनी हुई है। Thanks for video watching.